मैंने देखी दहार वैब सीरीज जो आनी थी 12 माई को एमाजोन प्राइम पर पर पता नहीं कैसे 11 माई रात 9 बजे ये वैब सीरीज एमाजोन प्राइम पर लाइब हो गई जिसका फाइदा तुमारे वाईने वेखूब उठाया साही रात जाकर इस वैब सीरीज को देखा सिर्फ तुमारे लिए तुमारे लिए तो कर देना सब्सक्राइब ये वैब सीरीज है आठ एपिसोड की इसका हर एपिसोड लगबग 55 से 60 मिनट का है मतलब लगबग 8 घंटे क्या आपको 8 घंटे अपनी लाइफ के इस वैब सीरीज को देने चाहिए या नहीं आईए मैं बताता हूँ मेरा नाम है जय और आप देख रहे तेरा मेरा रिव्यू चैनल ऐसा नहीं है कि ऐसे टोपिक पर हमने पहले कोई वैब सीरीज या मूवी नहीं देखी ऐसे टोपिक पर पहले ही काफी सारे कॉंटेंट बन चुके हैं जिसमें गरी परिवार की लड़की होती है जिनकी उमर 28 25 साल की होती है और समाज और घरवालों से ताने पढ़ते रहते हैं शादी को लेकर क्योंकि घरवाले दहज दे नहीं सकते और बीना दहज के शादी होगी नहीं ऐसे में एक सीरियल किलर उन लड़कियों को चुनकर अपने प्यार में फसाता है और उन्हें शादी का जहसा देकर घर से भागने में मजबूर करता है फिर किसी होटल में उनके साथ सारी रिक संबद बनाता है साथ में उनको एक पोईजन की गोली खिला कर मार देता है ऐसा ही एक केस राजिस्थान के जिले की प्लिश टेशन में आता है जिसकी जाच परताल करती है सुनक्षी मैडम जिने केस की जाच परताल करते वक्त पता चलता है ऐसे एक दो तीन केस नहीं है बलकि 27, 28, 29 केस है जो एक दूसरे से कनेक्टिड है और इनकी स्टोरी भी एक जैसी ही होती है अब सुनक्षी मैडम उस सीरियर किलर को पकड़ पाती है या नहीं और वो सीरियर किलर कतल क्यों क इसी को बहुत ही खुब सूरती से इस सीरियर के अंदर हमें दिखाया गया है सीरियर के राइटर ने इसकी स्टोरी बड़ी ही चटुराहि से लिखा मुझे पहले से ही पता होगा कि कातिल कोन है वर उसके अंदर चल रहे करदारों को नहीं पता होगा अब जिस तरह कातिल का पीछा पुलिस जाज फरताल करती है वो इसीरीश को देखने हर करेक्टर पर फोकस किया जाता है यहां तक कि जाती वात पर भी फोकस किया जाता है कि कैसे छोटी जातवाई लड़कियों के कितने ही केस रेजिस्टर नहीं होते और जिनके रेजिस्टर होते हैं उन पर ठीक से कारवाई नहीं करते और केस को जल्दी से क्लोस कर देते हैं जिसका काफी फाइदा कातिल भी उठाता है। वहीं पाचवा और छटा एपिसोड स्टोरी को बस खीचते हैं। अगर उन्हें हटा देते तो भी कोई फरक नहीं पड़ता स्टोरी पर। पर साथवे और आठवे एपिसोड में जो घमासान भागम भाग चलती है। पर टुष्टो टन हमें दिखाए जाते हैं, वो मजा दे जाते हैं और सीरिस के एड में एक ऐसा टुष्ट है जिसे आपको समझना पड़ेगा। इस सीरिस की स्टोरी जैसे एंड की गई है, लगता है दूसरा सीजन भी आएगा। सीरिस के सभी एक्टर ने अच्छी एक्टिंग कही है, खास कर विजे वर्मा सर ने, श्वैम सर ने, साथ में सुनाक्षी मैडम ने भी, इन सब ने अपने अपने रोल को बहुत अच्छे से निभाया है। सीरिस में कई सारे वल्गर सीन भी है, पर ऐसे सीन नहीं है जो फुल न्यूर्यूटी के साथ दिखाए हो, पर हाँ ये समझ में आता है कि क्या चल रहा है, साफ साफ हो भी, मैं तो कहूँगा इस सीरिस को अकेले ही देखना बाकी आपकी मर्जी है, मैं इस सीरिस को देता हू में जब तक के लिए बाए